एक और नया अपडेट आ चुका है। अगर आप अपने मोबाइल को Aadhaar card से लिंक करना चाहते हैं या अपने Aadhaar card me mobile number update करना चाहते हैं तो आपको किसी सीएससी सेंटर या अन्य किसी सेंटर पर जाने की जरूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल से घर बैठे अपने mobile number को Aadhaar card में लिंक कर सकते हैं। साथ ही अगर आप अपने Aadhaar card में कोई mobile number update करना चाहते हैं तो भी आप घर बैठे फ्री में कर सकते हैं। इसका कंप्लीट प्रोसेस हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर आप भी Aadhaar card me mobile number link करना चाहते हैं या mobile number update करना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए और सभी स्टेप को फॉलो कीजिए। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप में कोई सर्च ब्राउजर ओपन कर लेना है। उसके बाद न्यू टैब ओपन करें और उसमें UIDAI type करें। इसके बाद आपको टॉप पर UIDAI की वेबसाइट दिखेगी, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको अपनी लैंग्वेज का नाम सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप Aadhaar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। आपको यहां बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। आपको आधार सर्विसेज पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको फिर से कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब आपको वेरीफाई आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसके बाद आपको नीचे की तरफ आ जाना है, फिर चेक आधार वैलिडिटी पर क्लिक करना है। फिर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद आपको अपना Aadhar card नंबर फिल कर देना है। फिर कैप्चा कोड डाल के प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस दिख जाएगा, जहां age, gender, state, mobile number दिखाई देगा। वही mobile number दिखाई देगा जो उस Aadhaar card में लिंक होगा। अगर आपके Aadhaar card में कोई mobile number link नहीं है तो वो भी यहीं से पता चल जाएगा। Aadhaar card me mobile number को update करने के लिए पोस्ट ऑफिस की इस वेबसाइट पर आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वेबसाइट में आने के बाद आपको सर्विस रिक्वेस्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद नॉन आईपीपीबी कस्टमर पर क्लिक करना है। उसके बाद डोर सेटअप बैंकिंग पर क्लिक करना है। फिर आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। यहां पर आपको आधार मोबाइल अपडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे की तरफ आ जाना है। यहां पर आपको एक पूरा फॉर्म दिखेगा जिसे आपको फिल करना है। पहले चूज एन ऑप्शन में एक ऑप्शन अपने अनुसार सेलेक्ट करें, फिर फर्स्ट नेम और लास्ट नेम फिल करें। ऐसे ही फिर पूरे फॉर्म को स्टेप बाय स्टेप फिल कर देना है। लास्ट में I agree वाले चेक बॉक्स को चेक कर देना है। फिर कैप्चा फिल करके सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपको your submission has been successful. इस तरह आपका Aadhaar card mobile number से लिंक हो जाएगा। और अगर आप अपने Aadhaar card me mobile number update करना चाहते हैं तो आप इसी प्रोसेस से update कर सकते हैं। आशा करता हूं ये इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching this video.